देखिए, रक्षाबंधन आ गया है और मिठाई बनाना तो बनता है, लेकिन kalakand बनाने में क्या है कि बहुत लंबा प्रोसेस है, लगभग एक से दो घंटे लगते हैं। लेकिन यही मिठाई अगर 10 से 15 मिनट में बन जाए तो क्या बात है, वो भी बिना किसी बहुत सारे दूध के, बिना किसी मावा के। हाँ, और वीडियो भी ज़्यादा लंबी नहीं, तो प्लीज़ वीडियो में बने रहिएगा अपने भाई के लिए। तो आपको लगभग 200 सौ एम एल दूध ले लेना है, एक कटोरी दूध, नॉर्मल दूध लेना है, और उतना ही आपको इसमें मिल्क पाउडर डालना है। कोई भी मिल्क पाउडर आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे 200 ग्राम दूध तो उतना ही मिल्क पाउडर, मतलब 200 ग्राम दूध, मतलब 200 एम एल दूध तो 200 ग्राम मिल्क पाउडर। फ्लेम आपको लो रखना है, कुछ बातों का ख्याल रखना है बस, इसमें और कुछ नहीं है। फ्लेम लो रखना है, कंटिन्यू चलाते जाना है, कंटिन्यू चलाते रहेंगे। देखिए कुछ ऐसी थिकनेस हो जाएगी जब, ठीक है, तब हम इसमें लगभग 100 ग्राम पनीर कद्दूकस करके आप डाल सकते हैं। बाजार की पनीर डाल दीजिए, घर की बनाई हुई पनीर डाल दीजिए, 100 ग्राम और 100 ग्राम ही चीनी। देखिए बहुत कम इंग्रेडिएंट्स हैं और बहुत कम समय में बन जाएगा, बट कुछ चीज़ों का जैसा मैंने बोला ख्याल रखना है, फ्लेम हमेशा लो रखना है। एक चम्मच घी मैंने डाल दी है, जैसा मैंने बोला फिर से बोल रहा हूँ, फ्लेम लो रखना है और कंटिन्यू चलाते रहना है, हाथ बिल्कुल भी नहीं रुकना चाहिए। अब धीरे धीरे आप देखेंगे ना तो ये मेल्ट हो जाएगा। देखिए अभी थिक था ना, अब देखिए कैसे मेल्ट हो गया। अब आपको पकाते जाना है, पकाते जाना है, मतलब इसका कलर चेंज होने लगेगा। ये देखिए थोड़ा सा कलर, लाल कलर आ गया ना, ऐसे धीरे धीरे कलर चेंज होगा। अब ये देखिए कुछ अच्छा खासा थिक हो चुका है, आप देख सकते हैं। ऐसी थिकनेस होनी चाहिए, आप ये देख लीजिए, ऐसी थिकनेस हो जाए तब आपको गैस बंद कर देना है। 15 से 20 मिनट का प्रोसेस है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। गैस अब आपको बंद कर देनी है। ये एक पतीला लोटा जो आपको मिले उसमें थोड़ा घी लगा लीजिएगा और ये, अ, सारा इसमें डाल देना है और इसे थोड़ा फैला लेना है, मतलब इवन हमें शेप देना है इसको, तो अच्छी तरह इक्वली आपको फैला लेना। आप पूरी तरह से इसे ठंडा होने दीजिएगा, ठीक है। फिर साइड के कॉर्नर्स आपको खोल लेने हैं, ठीक है। इसके ऊपर थोड़ी चोचलेबाजी कर लेंगे, वरना आप लोग वीडियो तो देखते नहीं है, मतलब ईमानदारी का ज़माना नहीं रहा कि सिर्फ मिठाई में अगर कोई देख ले वीडियो, मतलब दिखावा लगता ही है। तो ये चोचलेबाजी है टोटली। इसके ऊपर काजू पिस्ता बादाम जो चाहे आप डाल लीजिएगा, ठीक है। फिर इसके आप आड़े तीड़े गोल आड़वे तीड़वे जैसे चाहे पीसेस कट कीजिए और अपने भैया राजा को खिलाइए, बहन रानी को खिलाइए, घर वालों को, पड़ोसियों को, मोहल्ले को, जिसको मर्जी खिलाइए। लेकिन चैनल नया है तो सपोर्ट करना ना भूलें, प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। रक्षाबंधन में मेरी, अ, वाह वाह कर दीजिए, तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि रोज 7 बजे वीडियो अपलोड होती है यहाँ पे, ठीक है। Thank you so much for watching. Bye bye. Bye bye.